Hi guys, welcome back to my channel. Friends, कैसे हैं आप सब? तो गाइस, ईद के लिए फेस पे ग्लो चाहिए या नहीं चाहिए? I hope आप सब लोगों को ग्लो चाहिए फेस के ऊपर। मेकअप से तो ग्लो सभी लेके आ सकते हैं, लेकिन जो नेचुरल स्किन के ऊपर ग्लो होता है वो किसको नहीं चाहिए होता है, सबको चाहिए होता है। लेकिन आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसा फेशियल लेके आ गई हूँ, डी आई वाई फेशियल, जिससे आपको पंद्रह बीस मिनट के अंदर ही ग्लो मिलेगा। जी हाँ गाइस, पंद्रह दिन पहले करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ पंद्रह मिनट पहले कर लीजिएगा और फेस पे जो ग्लो आएगा वो पंद्रह दिन वाला ही होगा। तो इस फेशियल को आप कभी भी कर सकते हो, वेडिंग में, पार्टी में, या फिर अगर कोई फेस्टिवल भी है तब भी कर सकते हो। और अगर आपको इसके और अच्छे अमेजिंग रिजल्ट चाहिए ना, तो आप इसको हफ्ते में दो से तीन बार कीजिए और इसके रिजल्ट आप लोगों को मिलेंगे। आपकी स्किन इतनी ग्लो करेगी, नेचुरल ग्लो करेगी, मेकअप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप बिना मेकअप के भी आपके अपने घर से बाहर निकल सकते हो। जी हाँ गाइस, तो इंट्रो हो गया है बहुत ज़्यादा लंबा, फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, उसके बगल में जो बेल आइकन है उसको क्लिक कर दीजिएगा, जिससे आप लोगों को वीडियोस को नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। तो वीडियो को और ज़्यादा लंबा ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो सबसे पहले अब कर लेंगे बालों को टाई, ठीक है। ऐसा करने के बाद हम लेंगे अब फेस वॉश। पहले हम करेंगे फेस वॉश, उसके लिए हम यहाँ पे डबल क्लींजिंग करेंगे, ठीक है। मैंने फेस वॉश लिया है, वाओ का ओपन फेस वॉश लिया है, और आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप वो यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे आप इसके ब्रशेस देख सकते हो, बहुत ही सिलिकॉन बेस वाले हैं। ये फॉर्मिंग फेस वॉश है गाइस, और इससे मैं अपने फेस को वॉश मतलब अच्छे से क्लीन कर लूँगी, ठीक है। ये फर्स्ट स्टेप है हमारा क्लींजिंग का। तो बस अच्छे से आपको इस तरीके से क्लींजिंग कर लेनी है। और गाइस, जैसे आप देख सकते हो कि फेस पे जैसे ही मैं फर्स्ट इसको यूज़ करूँगी ना, इसके अमेजिंग रिजल्ट हैं। इसका मैं आप लोगों को रिव्यू बहुत जल्द दूंगी। आप देख सकते हो, बस मैंने इसको यूज़ किया, इसके बाद मेरे फेस पे आप ग्लो देख सक देख पा रहे होगे। अब हम करने वाले हैं क्लींजिंग। जी हाँ गाइस, अब क्लींजिंग बनाने के लिए हमको यहाँ पे चाहिए एक चम्मच बेसन, उसके बाद हम डालेंगे उसमें हनी, इसके बाद हम लेंगे थोड़ा सा दही, और इसके बाद हम डालेंगे थोड़ा सा नींबू, ठीक है। नींबू आप अगर आपको सूट नहीं करता है तो प्लीज़ इसको स्किप कर दीजिएगा, ठीक है। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा रॉ मिल्क डालेंगे और इसके बाद इसको अच्छे से पेस्ट बना लेंगे इसका। ये हमारा हो गया क्लींजिंग तैयार, ठीक है। अच्छा, अब मैं यहाँ पे अम्बा हल्दी डाल रही हूँ, ये भी बहुत ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो यूज़ कीजिएगा, नहीं तो आप बिल्कुल इसको स्किप कर दीजिएगा, ठीक है। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर दीजिएगा, मेरे पास था इसलिए मैंने यहाँ पे यूज़ कर लिया है। तो ये आपका क्लींजिंग बन के तैयार हो गया है। आपको फेस वॉश करने के बाद इसको यूज़ करना है गाइस। और जब आप इसको यूज़ करेंगे, ज़रूरी नहीं है कि आप फेशियल कर रहे हैं तभी इसको यूज़ करें, आप इसको डेली बेस पे भी यूज़ कर सकते हो। डेली आप सुबह उठ के जब भी फेस वॉश करते हो इसके बाद इसको यूज़ कर सकते हो।
और आपको इसके इतने अमेजिंग रिजल्ट मिलेंगे गाइस कि आप जो अब बेसन होता है, आप जानते हो कि बेसन आपकी जो फेशियल हेयर होता है उसको रिमूव करने के लिए कितना अच्छा होता है। ये सबसे अच्छा क्लींजिंग है गाइस, सबसे अच्छा क्लींजिंग है ये। और इसमें जो आपने हल, हल्दी डाली है वो एंटीऑक्सीडेंट होती है एंड इसमें जो हनी है वो आपकी स्किन को टाइटनिंग बनाने के लिए होता है, ठीक है। आप इसको अच्छे से स्क्रब करने के बाद थोड़ा सा रब करेंगे और फेस को वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद आप रिजल्ट देख सकते हो, आपके सामने लाइव है गाइस। ये यहाँ कोई फ़िल्टर नहीं है, ये जो है आपके सामने है, ठीक है। सिर्फ दो स्टेप किए हैं, उसके बाद ही आप फेस पे ग्लो देख लीजिए। अब मैं यहाँ पे स्क्रब बना रही हूँ, उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है कॉफ़ी पाउडर। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ ये पिसी हुई चीनी है। इसके बाद मैंने यहाँ पे नींबू लिया है। नींबू आप, आपको अगर सूट नहीं करता है तो प्लीज़ इसको स्किप कर दीजिएगा। इसके बाद हम यहाँ पे हनी डालेंगे। हनी डालने के बाद इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आपका ये स्क्रब बिल्कुल तैयार हो गया है। ये आपका बहुत कमाल का स्क्रब है गाइस। मैं डेली बेस पे, मतलब डेली तो नहीं, जब भी मुझे स्क्रब करना होता है होममेड तो मैं इसी स्क्रब को बनाती हूँ। और ये इतना कमाल का स्क्रब है गाइस, जब आप इसको यूज़ करेंगे तो इंस्टेंट इंस्टेंट ग्लो देखेंगे आप इसके बाद, ठीक है। आप इस स्क्रब को हफ्ते में दो बार यूज़ कीजिए, आपको स्क्रबिंग करनी ही चाहिए हफ्ते में दो बार। आप जस्ट देख ही सकते हो कि बस मैं लगा रही हूँ और फेस पे एक इतना शाइन आ रही है। तो आप जब सोचो जब स्क्रब को कर लेंगे तो फेस पे कितने अच्छे से आपके ग्लो आएगा, शाइन आएगी। गाइज सच बोल रही हूँ, आप इसको एक बार कर लीजिए, आप इस फेशियल को कर लेंगे ना तो आपके इतने फेस पे इतना अच्छा अमेजिंग ग्लो आएगा कि ईद का चांद भी आपके फेस के ग्लो के आगे मतलब कुछ भी नहीं लगेगा। तो स्क्रबिंग कर ली है, पाँच से दस, पाँच मिनट भी कर लेंगे तो भी चलेगा। पाँच मिनट स्क्रब करने के बाद आप फेस देख सकते हो कितना लाइट इन एंड ब्राइटन हो गया है। गाइज ये स्क्रब जो है आपकी स्किन को लाइट एंड ब्राइटन करने के लिए भी है। अगर आपकी स्किन टैन हो रही है तो भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। अब हम फेस पैक बनाएंगे, इसके लिए हमने यहाँ पे लिया है कॉफ़ी पाउडर। फिर हम डालने वाले हैं बेसन। यहाँ पे आपको एक चम्मच बेसन डालना है। इसके बाद आपको चाहिए मुलेठी पाउडर। अगर आपके पास नहीं है तो ये लोकल मार्केट में आसानी से मिल जाएगा, आप ले लीजिएगा। फिर हम रोज़ पेटल पाउडर डालेंगे, अगर ये नहीं है तो इसको स्किप कर सकते हो, ठीक है। अब फिर डालने वाले हैं हम इसमें अम्बा हल्दी। अम्बा हल्दी नहीं है तो आप किचन की हल्दी ले सकते हो, लेकिन चुटकी भर, ज़्यादा नहीं लेनी है। मैंने यहाँ पे आधी टीस्पून अम्बा हल्दी ली है। ये जो आपने पाउडर देख रहे हो ना, ये जो फेस पैक के जो पाउडर मैंने इसमें डाले हैं, इतने कमाल के हैं गाइज, इतने अमेजिंग ये रिजल्ट देंगे आपके फेस को, मज़ा आ जाएगा। इसके बाद मैं यहाँ पर डालने वाली हूँ दही। दही के बाद हम डालेंगे इसमें रॉ मिल्क, मतलब इन सबसे ही आपको पेस्ट बनाना है। रॉ मिल्क नहीं है तो आप इसमें रोज़ वाटर डाल सकते हो, या फिर आप नॉर्मल पानी से भी आप इसको पेस्ट बना सकते हो इसका, ठीक है। यह हमारा ये पेस्ट बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से ये दिखेगा। और ये फेस पैक जो हमने बना के तैयार किया है ना गाइस, ये इतना कमाल का है। मतलब आप जब इसको यूज़ करेंगे, आप इसको हफ्ते में दो बार यूज़ कर सकते हो इस फेस पैक को, और इससे आपके जो डार्क स्पॉट वगैरह हैं वो भी धीरे धीरे रिमूव होने लगेंगे। अगर आपके फेस अनइवन है आपकी स्किन तो इवन होने लगेगी और आपकी skin light and bright and tight and होगी। जी हाँ गाइस, इतने अमेजिंग रिजल्ट हैं इसके। और ये मुलेठी पाउडर आपकी स्किन की लाइटनिंग और ब्राइटनिंग के लिए ही होता है, इसलिए मैं बोल रही हूँ अगर स्किप मत कीजिएगा मुलेठी पाउडर को, अगर नहीं है तो आप लोकल मार्केट से इसको ले सकते हो, अवेलेबल होता है। अब ये फेस पैक लगाने के बाद हम यहाँ पे वेट करने वाले हैं दस मिनट या पंद्रह मिनट, ठीक है? दस पंद्रह मिनट वेट करेंगे, उसके बाद हम इसको रिमूव करेंगे। और ये देखिए आप रिजल्ट गाइज, आपकी स्किन इतनी लाइट इन और ब्राइट इन होने लगेगी धीरे धीरे करके कि आप खुद आपको लगेगा कि कमाल का फेस पैक है गाइस, कमाल का। तो बस अच्छे से इसको फेस पैक को रिमूव कर लेंगे, ठीक है। थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा इसलिए थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा, फिर रिमूव कीजिएगा, ठीक है। और फेस फेस पैक रिमूव करने के बाद आप मेरा फेस देख सकते हो कितना लाइट इन ब्राइट इन एंड जो फेस पे आप देख सकते हो, मतलब अगर मैं आपको टच करके दिखा सकती तो अपनी स्किन ज़रूर दिखाती, अमेजिंग हो गई थी गाइस। अच्छा, मैं यहाँ पे टोनर यूज़ कर रही हूँ। टोनर के लिए मैंने यहाँ पर लिया है ये मलबरी का गुड वाइब्स का टोनर है, ग्लो टोनर है ये, तो मैंने इसको यूज़ किया। अगर आपके पास नहीं है तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप रोज़ वाटर भी यूज़ कर सकते हो यहाँ पे, वो भी नेचुरल ग्लो के लिए ही होता है। टोनर लगाते ही मेरे फेस पे इतने अच्छे सा ग्लो आया है और ये टोनर का इतना कमाल नहीं है जितना हमने जो अभी डी आई वाई फेशियल किया था ना उसका कमाल है। जी हाँ गाइज, अमेजिंग रिजल्ट आएंगे इसके। अच्छा, अब मैं सीट मास्क बना रही हूँ, तो इसके लिए हमको यहाँ पे चाहिए एक टमाटर। टमाटर को पल्प इस तरीके से निकाल लेंगे, फिर हम इसको चल छलनी में छान लेंगे। इसका हमको टमाटर का रस निकालना है, जूस लेना है, ठीक है। तो मैंने इस प्रोसेस के साथ ये टमाटर का रस बनाया है, जूस निकाला है। आप जैसे चाहो वैसे निकाल सकते हो। अब मैं लेने वाली हूँ नींबू। तो नींबू अगर आपकी स्किन को बिल्कुल सूट नहीं करता है तो बिल्कुल स्किप कर दीजिएगा, ज़रूरत नहीं है इसकी। इसके बाद हम डालने वाले हैं aloe vera gel. Aloe vera gel आप कोई भी यूज़ कर सकते हो, प्योर वाला भी यूज़ कर सकते हो, चलेगा। अब हम यहाँ पे विटामिन ई का कैप्सूल डालेंगे। ये मेरा 400 के ई वन के कैप्सूल हैं, आपके पास अगर 200 के हैं तो दो डाल लीजिएगा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ये सीरम तैयार हो गया है। इसमें हम डालने वाले हैं ये टैबलेट। ये जो टैबलेट है ये मार्केट में आसानी से अवेलेबल है, आप अमेज़ोन पे, फेस फ्लिपकार्ट पे कभी भी कहीं भी ले सकते हो। जैसे इसको डालेंगे तो जो ये सीरम अब्जॉर्ब करेगी तब ये एक सीट मास्क बन जाएगा, ठीक है। तो ये सीट मास्क जब बन जाएगा तो आपको इसको फ्रिज में रखना है। जी हाँ गाइस, जब आप फेशियल करेंगे ना उससे पहले आपको ये बना के रख लेना है अपने फ्रिज में अंदर, क्योंकि आपको ये ठंडा ठंडा यूज़ करना है, ठीक है। अच्छा, मैंने यहाँ पे, आप ऐसा मत सोचिएगा कि मैंने यहाँ बाद में बनाया है, मैंने इसको बना के फ्रिज में रख दिया था। अब हमको इसको ठंडा ठंडा यूज़ करना है। इसके बाद आप देख सकते हो मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी। और गाइस इसको यूज़ करने के बाद मतलब आप जो रिज़ल्ट देखेंगे ना अपने सामने, मतलब मैं क्या ही बोलूँ आपको। और जो टमाटर हमने यहाँ पे यूज़ किए हैं, टमाटर आप सबको पता है कि आपकी स्किन को लाइटनिंग, ब्राइटनिंग एंड ग्लोइंग बनाने के लिए कितने कमाल के हैं। टमाटर अगर आप डेली भी यूज़ करते हो तो भी आपकी स्किन में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आप इस सीट मास्क को ना डेली भी यूज़ कर सकते हो, इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं मिलेंगे आपको। और आप देख सकते हो मैंने इसको यहाँ पे लगा लिया है और जो सीरम है वो इस तरीके से अब्जॉर्ब कर लेंगे अंदर, अपनी स्किन के अंदर रब करेंगे इसको। फिर हम इसको 10 से 15 मिनट रखेंगे। 15 मिनट रखने के बाद इसको रिमूव कर देंगे, ठीक है। रिमूव करने के बाद आप फेस के ऊपर जो ग्लो देखेंगे ना, आप इसको डेली यूज़ करेंगे और इसके ग्लो आपको आपके सामने दिखेंगे गाइस, आपके सामने। और देख लीजिए मैं यहाँ पे लाइव दिखा रही हूँ आपको। फिर जो भी हमारे फेस पे सीरम बचा हुआ है उसको अच्छे से स्किन में ऐसे रब करते हुए अब्जॉर्ब कर देंगे, ठीक है। इसके बाद फेस को वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ आयुर्वेदा का ये ऑयल है, ये मेरा कुमकुमादी आयुर्वेदा का ऑयल है। इसका रिव्यू मैं बहुत जल्द करूँगी गाइस। ये इसके साथ मैंने दो चीज़ें यूज़ की थी, एक तो मैंने यहाँ पे यूज़ किया था ये ऑयल और इसके साथ मेरे को मिला है एक जेल। ये दोनों ही चीज़ें मैं यूज़ कर रही हूँ, मेरे स्किन में इतने अच्छे इतने अमेजिंग रिजल्ट हैं। और जै मैं इसको रात को यूज़ करती हूँ इस ऑयल को, और लगाने के बाद सो जाती हूँ। जैसे आप देख सकते हो मैंने इस ऑयल को लगाया है, फेस पे आपको ग्लो दिख रहा होगा गाइस। I think मुझे कुछ बोलने की ज़रूरत है फेस पे ग्लो के लिए, क्योंकि आपको जो दिख रहा है ये लाइव रिजल्ट है। मैंने इसमें कुछ भी नहीं किया गाइस, ना तो ये दूसरे दिन की वीडियो है, ना ही मैंने कुछ और किया है। जो भी है आपके सामने है। इस ईद को आप ये फेशियल कर लीजिए, आपको पंद्रह दिन करने की ज़रूरत नहीं है, पंद्रह दिन पहले करने की ज़रूरत नहीं है, बस पंद्रह मिनट पहले कर लीजिए। और फेस पे जो ग्लो आएगा, जो शाइन आएगी, जो आपका फेस होगा ना, उसको उससे आपको मेकअप करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस फेशियल को आप हफ्ते में दो से तीन बार यूज़ कर सकते हो गाइज़। तो I hope guys आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर करना भूलिएगा अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। तो मैं आप लोगों से मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. और गाइज़ प्लीज़ वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना मत भूलिएगा।